नमस्कार, खबर 11 बजे में आप सभी का स्वागत और मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। NOIDA से इस वक्त की बड़ी खबर, जहां दीवार गिरने से बड़ा हादसा, तो 4 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है और अभी भी कई लोग जो है वो मलबे के नीचे दबे हुए। तो नाले की रिपेयरिंग का काम यहां पर चल रहा था, इसी दौरान ये हादसा हुआ दीवार गिरने से। तस्वीर आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं किस तरह से रेस्क्यू कार्य यहां पर चल रहा है। लगातार जो मलबे में दबे लोग हैं उनको बचाने की कोशिश की जा रही है। 4 लोगों की मौत की खबर। तो NOIDA अथॉरिटी लगातार रिपेयरिंग का यहाँ पर काम करवा रही थी। खुदाई में 13 लोग जो लगे हुए थे उन पर दीवार गिरने से यह हादसा। तो डीएम समेत सभी अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए। थाना सेक्टर 20 इलाके में ये दीवार गिरी है। तो ये हादसे के दौरान की 3 तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। तो मलबे को हटाने का काम किस तरह से चल रहा है, मौके पर अफरा तफरी का माहौल है और अब ये बड़ी अपडेट सामने आ रही, 4 लोगों की मौत की खबर है। तो अभी भी कई लोग जो हैं वो दबे हुए हैं जिनको निकालने की कवायद जारी है। लगातार जो प्रशासनिक अमला है वो मौके पर जुटा हुआ है और किस तरह से इस मलबे में दबे लोगों को निकालने की कवायद जारी है वो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। बुलडोजर भी आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। तो बताया जा रहा है कि नाले की रिपेयरिंग का काम यहाँ पर चल रहा था। NOIDA अथॉरिटी की तरफ से रिपेयरिंग का जो काम है वो यहाँ पर करवाया जा रहा था, जिसमें 13 मजदूर खुदाई के काम में लगे हुए थे और उन पर इसी दौरान दीवार गिरने से ये हादसा हुआ है। क्या लापरवाही रही है फिलहाल अभी जांच का विषय, लेकिन प्राथमिकता पहले मलबे में दबे लोगों को बाहर निकालना है। तो अभी तक जो जानकारी है वो सामने आ रही कि 4 लोगों की इस दर्दनाक हादसे में मौत। तो डीएम समेत सभी अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए हैं। इस पूरे हादसे पर क्या कुछ इनका कहना है वो भी आपको सुनवाते हैं।
सेक्टर 21 में जलवायु विहार के बगल के नाली के रिपेयर के कार्यों को NOIDA अथॉरिटी द्वारा कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था और कॉन्ट्रैक्टर के लेबरर द्वारा यहाँ काम कराई जा रही थी। और जो ये बाउंड्री वॉल है उस वक्त जो प्रथम दृष्टया अभी तक जो लोगों ने सूचना दी है, इसकी जांच भी कराई जाएगी विस्तृत रूप से। जो दीवार उस वक्त जो गिरा है वो वहाँ जब उस वक्त जो लेबरर थे, वो जो नाली रिपेयर जो करने वाले लेबरर थे जिसके लिए NOIDA अथॉरिटी ने कॉन्ट्रैक्ट दी थी, तो वो ईंट जब निकाल रहे थे तो बगल के दीवार की ईंट उनके ऊपर गिरी और उससे ये हादसा हुई है। बाकी इसकी विस्तृत जांच कराई जाएगी और तथ्यों को पता कराई जाएगी। और अब अभी तक 2 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में और 2 कैलाश हॉस्पिटल में डेथ होने की सूचना है, इसकी पुष्टि कराई जा रही है। और बाकी यहाँ पर मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन जो आप देख सकते हैं कि तेजी गति से कार्य चल रही है और समस्त सूचनाओं को पुष्टि भी की जा रही है, क्योंकि अभी समस्त अधिकारीगण यहाँ मौके पर आकर जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो करते हुए जितने भी घायल लोग हैं उनको उपचार करने का कार्य कर रहे हैं।
नहीं, यहाँ नहीं था।
हाँ।
बाद में आया था। हमारे यहाँ के लड़के हैं, हमारे पड़ोस के।
हाँ।
12 लड़के बता रहे हैं सारे।
हाँ।
12 लड़के हैं।
हाँ।
हमें 5 निकले आए हैं और 3 सुरक्षित हैं।
टोटल कितने लोग थे इसके नीचे?
12, साढ़े 12 बताए हैं, लेकिन 3-4 लड़के जो हैं वो सुरक्षित हैं, वो बाहर हैं।
हाँ। क्या हुआ था यहाँ पे?
यहाँ जो सफाई हो रहे थे उसकी दीवार गिर गई।
कितने लोग थे उस टाइम सफाई करते टाइम?
12 आदमी थे।
तो देखिए, लगातार जो रिएक्शंस हैं, जो वहां पर मौजूद लोग हैं, प्रत्यक्षदर्शी हैं, पूरे मंजर को बयां कर रहे हैं। तो 4 लोगों की दर्दनाक मौत इस हादसे में। लगातार जो है वो वहां पर फंसे मलबे में लोगों को जो है निकालने की कवायद जारी है। तो अभी तक की जो जानकारी है वो सामने आ रही है कि 4 लोगों की मौत। तो मौके पर डीएम समेत तमाम अधिकारी वहां पर मौजूद हैं, उन्हीं की मौजूदगी में रेस्क्यू का काम जारी है। जो फंसे हुए लोग हैं उनको निकाला जा रहा है और अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है। संवाददाता अमित चौधरी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमित, क्या अपडेट है 4 लोगों की दर्दनाक मौत की खबर?
बिल्कुल, देखिए जो जिलाधिकारी हैं उनसे हमारी बातचीत हुई, उन्होंने बताया कि 4 लोगों की मौत होने की सूचना उनको मिली है, लेकिन अभी अभी जिलाधिकारी ने इस पूरे घटनाक्रम को लेकर एक अपडेट और दिया है। जिलाधिकारी के मुताबिक 3 मौतें होने की पुष्टि अभी तक हुई है। अब की जो ताजा अपडेट है, 3 लोगों की मौत हुई है, जबकि 2 लोग अस्पताल में घायल हैं जिनको घायल अवस्था में भेजा गया है। एक प्राइवेट अस्पताल में भर्ती कराया गया है, एक सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और जो लेबर यहाँ पर नाले की रिपेयर का काम कर रही थी इस दीवार के बगल में, उस लेबर के लोगों का कहना है कि यहाँ पर करीब 13 लोग काम कर रहे थे और पिछले 5 दिन से नाले की रिपेयर का काम यहाँ पर लगातार किया जा रहा था और उसी रिपेयर के दौरान ये हादसा हुआ है जिसमें दीवार गिरी है और दीवार गिरने से यहाँ इन 3 लोगों की मौत हुई जबकि 2 घायल हुए। और मलबे के अंदर भी अभी 2 लोग फंसे होने की जानकारी लेबर के द्वारा दी गई है। लेबर के लोगों का कहना है कि 2 लोग उनके अभी जानकारी में नहीं है कहाँ हैं। 2 लोगों के बारे में जानकारी जुटाने के लिए फिलहाल यहाँ पर 6 जेसीबी मशीनें लगाई गई हैं मलबा हटाने को लेकर। तमाम NOIDA प्राधिकरण के अधिकारी यहाँ मौके पर मौजूद हैं, जिलाधिकारी मौके पर मौजूद हैं, डीसीपी, ज्वाइंट सीपी, पूरा पुलिस अमला और दमकल विभाग की टीम यहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी हुई है। और जो लोग अंदर फंसे होने की आशंका जताई गई है लेबर के द्वारा, उन लोगों को तलाश करने का काम किया जा रहा है। जो 2 लोग जख्मी हैं उनकी हालत भी अभी काफी गंभीर बताई जा रही है, जिनका इलाज किया जा रहा है। तो उनकी हालत को लेकर जिलाधिकारी का कहना है कि डॉक्टरों से लगातार संपर्क में है, सीएमओ भी यहाँ मौके पर पहुंच गए हैं और इन लोगों का लगातार जो भी यहाँ से घायल गए हैं उनका इलाज किया जा रहा है। और इस हादसे के पीछे जो वजह है वो नाले की सफाई है। कहीं ना कहीं NOIDA प्राधिकरण के उन अधिकारियों की लापरवाही है जिनकी जिम्मेदारी के अंदर ये काम यहाँ पर चल रहा था। सुपरवाइजर, जेई या इलाके के प्रोजेक्ट इंजीनियर ने लापरवाही बरती, जिसके चलते ये पूरा हादसा हुआ है। उसको लेकर भी जिलाधिकारी ने जांच करने के आदेश दिए हैं। वहीं अभी की अगर बात करें तो NOIDA प्राधिकरण की सीईओ रितु महेश्वरी भी मौके पर पहुंच गई हैं। तमाम जिले के जो बड़े अफसर हैं वो सभी मौके पर हैं और स्थिति का जायजा ले रहे हैं। इस घटना को लेकर जांच करने की भी बात की जा रही है, लेकिन 3 लोगों की जान अभी तक इस पूरे हादसे में चली गई है। आसिमा,
तो देखिए, बड़ी अपडेट आपको हम बता दें कि जिलाधिकारी की तरफ से इस बात की पुष्टि की गई है, 3 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। फिलहाल जो 2 लोग हैं वो अस्पताल में भर्ती हैं, जहां उनका इलाज चल रहा है। तो राहत बचाव मौके पर लगातार जारी है। 2 लोग जो है वो मलबे में अभी भी फंसे हुए बताए जा रहे हैं। बिल्कुल जिस तरह से आप बता रहे हैं कि अमित, 12 से 13 लोग जो है वो यहाँ पर रिपेयरिंग के काम में जुटे हुए थे और इसी दौरान दीवार गिरने से ये हादसा हुआ है। वक्त जैसे जैसे वक्त बढ़ रहा है वैसे वैसे चुनौती भी बढ़ते हुए।
तो देखिए, जो 2 लोग अंदर दबे होने की बात अभी लेबर के द्वारा की जा रही है, तो जैसे